Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम पढ़ेंगे class 1 की English workbook unit 2 after a bath the bubble straw and shoe. तो दो चैप्टर है इसमें, तो आज हम इसे पढ़ेंगे। इसे पढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से NCERT the mind को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और पास में दिए गए bell icon को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और बच्चों, अगर आपने अभी तक after a bath और दूसरा The Bubble Straw and Shoe ये दोनों चैप्टर नहीं पढ़ा है तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से निकाल के भी इसे पढ़ सकते हैं। तो चलिए Workbook बनाना स्टार्ट करते हैं। आप भी Workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। तो इसमें देखिए क्या कहा जा रहा है कि can you name these parts of the body, क्या आप इन बॉडी पार्ट्स के नाम के बारे में बता सकते हैं? देखिए इन बॉडी पार्ट्स का नाम बता सकते हैं। Seek help from the jumbled words given in the help box. तो यहाँ पे देखिए आपको नीचे में जम्बल्ड वर्ड्स दिए गए हैं, इनकी हेल्प से आपको इन बॉडी पार्ट्स का जो है ना इनको पूरा करना है, यहाँ पे नाम बताना है। तो देखिए यहाँ पे जो है ना ये बॉडी है और इसमें देखिए बहुत सारे पार्ट्स हैं। तो इसमें देखिए आप यहाँ पे जम्बल्ड दिया गया है, उल्टा पुल्टा है, यानी कि अब देखिए कैसे बताएंगे। तो यहाँ पे देखिए ये हेयर हो गया, उसके बाद ईयर हो गया, फिर है आइज़, उसके बाद माउथ, और देखिए फिर है नोज़, और फिर देखिए नेक है, और उसके बाद हैंड्स है, फिर आर्म्स है, और देखिए उसके बाद है लेग्स, लेग्स है, फिर है फुट। तो ये सारे बॉडी पार्ट्स हैं। तो ये आपको इस तरह से लिखना है। तो इसे लिखेंगे भी आप और याद भी करेंगे। और देखिए आगे यहाँ पे draw the outlines of the following items and name them. तो यहाँ पे देखिए जो फॉलोइंग आइटम्स हैं, यानी जो चीज़ें दी गई है नीचे में, उसमें आपको आउटलाइन करना है और उसका आपको नाम भी बताना है। तो यहाँ पे देखिए जो कि यहाँ पे हेल्प बॉक्स में भी दिया गया है, तो आपको इसका नाम बताना है। तो यहाँ देखिए ये क्या है, इसमें देखिए ये फ़ैन है, इसमें आपको आउटलाइन भी करना है। यहाँ पे डॉट डॉट है दिया हुआ, तो इसमें आपको अच्छे से आउटलाइन बनाना है, ठीक है। उसके बाद आउटलाइन बना के उसमें आप नाम भी लिखेंगे कि ये क्या है, तो ये फ़ैन है, यहाँ पे फ़ैन लिख देंगे। और देखिए उसके बाद ये क्या है, तो ये वाला टेलीफोन है, तो यहाँ पे टेलीफोन लिखेंगे। और ये वाला देखिए, तो ये क्या है, तो ये है फ्लावर वेस, तो फ्लावर वेस का यहाँ पे लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पे ये हाउस है, तो हाउस का भी आउटलाइन करके यहाँ पे हाउस लिख देंगे। और उसके बाद इसी तरह से इसे लिखना है, सारे को आउटलाइन करके और उसका नाम लिख देना है। और देखिए यहाँ पे क्या है, pick out five things from the help box that you Use before going to school. तो यहाँ पे देखिए आपको हेल्प बॉक्स से फाइव चीज़ आपको लेना है, फाइव थिंग्स, और उसको जो है ना जब आप स्कूल जाते हैं उससे पहले जो आप करते हैं, जिन चीज़ों का यूज़ करते हैं उसके बारे में आपको लिखना है। They are given in a jumbled form in the help box. तो देखिए जो जम्बल्ड है, जो हेल्प बॉक्स में है, उससे आपको लेना है। तो यहाँ पे देखिए जैसे कि फर्स्ट में क्या है, आपको फाइव चीज़ ही लेना है। तो यहाँ पे क्या है देखिए, टूथब्रश, टूथब्रश लेंगे क्योंकि आप स्कूल जब जाते हैं उससे पहले आप ब्रश करते हैं। और उसके बाद है टॉवल, टॉवल लेंगे, टॉवल का यूज़ करते हैं आप जब नहाते हैं तो। उसके बाद सॉप लेंगे, उसके बाद क्या हो जाएगा, वाटर होगा, उसके बाद फिर क्या हो जाएगा, टूथपेस्ट, टूथपेस्ट हो जाएगा। तो ये सारा चीज़ हम लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से इसे लिखना है, लिख देंगे। और उसके बाद है answer the following in one word only. तो देखिए इसमें आपको, आपको सिर्फ एक शब्द में आपको इसका आंसर देना है। तो ये देखिए you hang this out to dry. तो आप इसे क्या करते हैं, आप इसे सुखाने के लिए यूज़ करते हैं। तो क्या हो जाएगा, टॉवेल। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट लेटर आपका दिया गया है। तो ये टॉवेल का यूज़ हम कब करते हैं, सुखाने के लिए, जब पोंछते हैं, नहाने के बाद हम लोग यूज़ करते हैं, तो ये टॉवेल हो जाएगा। उसके बाद है you tie your lace on this item. तो आप क्या करते हैं, जब आप अपना, यानी कि लेस आप बांधते हैं तो किस में लेस बांधते हैं, तो शूज़, जब आप शूज़ पहनते हैं तो उसके बाद उसमें आप लेस बांधते हैं। उसके बाद है you put this on before you put your shoe on. तो देखिए आप क्या करते हैं, तो देखिए इसमें कहा जा रहा है कि शू पहनने से पहले आप किस पे पैर रखते हैं, आप पैर सॉक्स पे रखते हैं, सॉक्स पहनते हैं पहले, उसके बाद आप शू पहनते हैं, ठीक है। इस तरह से लिखेंगे। उसके बाद है कि you wear this soft item before you put on your shirt. तो देखिए आप जब शर्ट पहनते हैं उससे पहले आप क्या पहनते हैं, सॉफ्ट आइटम, तो वेस्ट पहनते हैं, तो वेस्ट लिखेंगे। उसके बाद you put in on your head to protect your, protect you from heat. तो देखिए इसमें से आपको कौन सा चीज़, मतलब कौन सा चीज़ ऐसा होता है जो आपको प्रोटेक्ट करता है हीट से, यानी गर्मी से। तो यहाँ पे कैप हो जाएगा, जब आप कैप पहनते हैं तो आपको गर्मी नहीं लगती है। तो इस तरह से आपको लिखना है सारे को, ठीक है। और उसके बाद देखिए यहाँ पे है कि Pick out from the help box the pair of two things that go together. तो देखिए इसमें देखिए आपको हेल्प बॉक्स से आपको टू थिंग्स लेना है। तो देखिए जोड़ियों में, जो कि जोड़ियों में आता हो, तो क्या लेंगे? तो जोड़ियों में क्या आता है? तो देखिए शू और सॉक्स, तो ये दोनों एक साथ ये जोड़ियों में आता है कि ये दोनों को आप पहनेंगे तो शू पहनेंगे तो उसमें आपको सॉक्स की ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद देखिए टूथ और ब्रश, ये दोनों जोड़ियों में आएगा, टूथ और ब्रश। उसके बाद है बैट बॉल, बैट और बॉल ये दोनों भी पेयर में होगा। और उसके बाद देखिए क्या होगा, पेन और इंक, तो पेन और इंक ये भी पेयर में होगा। तो यहाँ पे देखिए ये सारे का यहाँ पे दिया गया है, ये पेन और इंक है ना। और उसके बाद देखिए क्या हो जाएगा, थ्रेड और निडल, तो थ्रेड और निडल ये भी पेयर में आता है, क्योंकि अगर निडल है तो वो बिना थ्रेड का तो उसमें थ्रेड डाल के ही आप कुछ सिलाई कर सकते हैं। उसके बाद है सूप और बॉल, तो सूप आप सूप किस में पियेंगे, बॉल में ही पियेंगे, तो ये भी पेयर में होगा। उसके बाद है शर्ट और टाई, तो ये क्या हो जाएगा, शर्ट और टाई। तो शर्ट आप जब पहनेंगे तो उसमें ही टाई लगाएंगे, तो ये भी पेयर में होगा। तो इस तरह से इसे बनाएंगे, ठीक है, बना लेना है इसे। और उसके बाद है यहाँ पे कि join the dots on the flower and colour it. तो यहाँ पे जितने भी डॉट्स हैं उन्हें आपको ज्वाइन करना है, सारे को मिला देना है एक साथ, और उसमें आपका ये फ्लावर, फ्लावर जो है उसमें मिला देना है और इसे कलर भी करना है। तो आप अपने तरीके से आप अपने कलरफुल आपको जैसा भी कलर करना है आप कलर कर सकते हैं। Use separate colours for each petals. तो और देखिए इसमें जो है ना ईच पेटल्स जितने भी इनके ये जो फ्लावर्स के पेटल्स हैं उसमें सेपरेट कलर भरना है, यानी कि एक कलर नहीं करना है, अलग-अलग कलर आपको सारे में अलग-अलग कलर करना है। तो जिस तरह से यहाँ पे किया गया है तो इस तरह से आप करेंगे, ठीक है, इसे बना लेंगे। और उसके बाद है यहाँ पे से अलाउड, तो यानी कि आपको लाउडली बोलना है। तो देखिए जैसे कि A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. तो इसे आप लाउडली बोलेंगे, आपको याद भी होगा इस तरह से। और उसके बाद है कि write the opposite of these words in the blanks given below. तो यहाँ पे नीचे जो दिया गया है उसमें आपको अपोजिट लिखना है, जो, जो भी वर्ड्स हैं उसके अपोजिट लिखना है। यहाँ पे देखिए हेल्प बॉक्स में दिया गया है। और उसके बाद है जैसे कि यहाँ पे है आशु इज़ यंग, तो यंग का क्या हो जाएगा, ओल्ड, तो उसका अपोजिट लिखना है, Ashu is young but Rani is old. उसके बाद है this flower is fresh but this flower is dry. तो यहाँ पे दिया गया है ये फ्रेश है और ये फ्लावर क्या है, ड्राई है, तो यहाँ पे ड्राई हो जाएगा, अपोजिट करना है। और देखिए यहाँ पे the camel is tall but a donkey is short. उसके बाद है the man is fat but the boy is thin. Thin हो जाएगा, फैट का थिन हो जाएगा। तो इस तरह से इसका अपोजिट लिखना है, तो इसे आप इसी तरह से बनाएंगे। उसके बाद है कि tick the odd word out from these groups. तो इसमें क्या करना है, जो ग्रुप यहाँ पे जो दिया गया है इसमें आपको ओड वर्ड आपको इसमें से अलग करना है। तो इसमें देखिए ओड क्या हो गया, जो मिल मतलब कि इनमें से बिल्कुल ही अलग है उसको आपको अलग करना है। तो इसमें से देखिए जैसे कि क्या हो जाएगा, एलिफेंट, एलिफेंट, लायन और रैबिट और मंकी, ये सारे क्या हो गए, एक ग्रुप के हो गए। और ये एंट जो है ये बिल्कुल ही अलग है, तो ये हो गया ओड। तो इसमें आपको टिक करना है क्योंकि ये बिल्कुल अलग हो गया और ये सबसे छोटा है। और उसके बाद देखिए यहाँ पे हग, बिग, लार्ज और टॉल, तो ये सारे क्या हो गए, एक ही ग्रुप के हो गए। लेकिन ये जो टीनी है ये बिल्कुल छोटा जो बोलते हैं हम लोग टीनी, तो ये बिल्कुल ही अलग हो गया और ये सारे एक ही ग्रुप के हो गए, तो टीनी में हम टिक लगाएंगे। उसके बाद है यहाँ पे एप्पल, कैंडी, ऑरेंज, ग्रेप्स, तो ये सारे क्या हो गए, एक ग्रुप के हो गए। अब फ्रूट्स हो गए ये। और ये जो फिग है ये बिल्कुल ही ओड हो गया, तो इसमें हम टिक लगाएंगे। फिर है कार, बस, शिप, ट्रक और साइकिल, तो इनमें से क्या हो गया, कार, बस, शिप और साइकिल, सॉरी ये कार, बस, ट्रक और साइकिल, ये चारों क्या हो गए, ये एक ग्रुप के हो गए। और ये क्या हो गया, ये शिप बिल्कुल ही अलग है, ओड है, क्योंकि ये शिप जो है ये तो पानी में चलता है, तो ये बिल्कुल अलग हो गया। और ये क्या हो गया, ये तो लैंड पे चलता है, तो इसीलिए ये अलग हो गया, ये एक ग्रुप के हो गए और ये अलग हो गया शिप, तो इसमें हम टिक लगाएंगे। और उसके बाद है यहाँ पे कि हॉट, शार, स्वीट और बीटर, तो ये एक कैटेगरी के हो गए। लेकिन ये बाइट जो है ये बिल्कुल ही अलग हो गया, ओड है, तो इसमें हम टिक लगाएंगे। तो इस तरह से आपको टिक लगाना है, ये सारे को बनाना है, ओड आपको बताना है इसमें। तो इस तरह से आप बना लेंगे। तो आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। तो आपको कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। और अगर आपको अच्छा लगा हो मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, पास में दिए गए bell icon को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और अगर आपको कहीं भी समझने में प्रॉब्लम हो रही हो तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.